जैन समाजाचे प्रतिबिम्ब महराष्ट्र जैन वार्दा इन परंपरा में सर्वमान्न स्तोत्र है श्वेतामबर और दिगंबर दोनों इसका पाठ बड़ी स्रद्दा से करते है यह स्तोत्र जपने से सारा काम हो जाता है यह स्तोत्र शांतिया और सुक्त प्रतिक है अब मैं भकतंबर की पाच्वी गाथा बोल रही हूं अब मैं उसका भावार्थ बताने जा रही हूँ है मुनिश आपके गुनं का वर्नंग करने में अक्षम में हूँ फिर भी वह मैं तुम्हारा स्तवंग करने के लिए प्रणुत हुआ हूँ इसका ही तो है भग्ति आपनी शक्ति का विचेर कि ये बिना अपने शिशु का परिपालंग करने के लिए क्या मुरुक्स हां का मुकबला नहीं करता है इसका ही तो है पृति यह उसका भावार्थ है है भगवान मुझे भी ऐसी शप्ती भक्ती और प्रिती में सरद्धा से विलिंग कर यही प्रार्थाना जय जिनेंद्र